यदि आप यूके टूरिज्म के लिए घूमने जाना चाहते हैं तो आपको इन सभी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। डॉक्यूमेंट्स के बेयर में बेन से पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारी कंपनी भारत की पहली ऐसी कंपनी एच जिसने दो दिनों में 20 से ज़्यादा रिफ्यूजल केसेस को रिकॉन्सिडरेशन पार भिजवाया है। साथ ही हम भारत की पहली ऐसी कंपनी है जिसने दो सालों में 500 से ज़्यादा रिफ्यूजल डिसीजंस को ओवरटर्न करवाया है। अब आपको डॉक्यूमेंट्स के बेर में बीटेड है। सबसे पहले टू ये बता देते हैं कि यूके आपकी bank statement को बहुत ध्यान से देखता है और यूके का visa मिलेगा या नहीं ये बहुत हैड तक इस बात पर निर्भर करता है कि आपकी bank statement कैसी है। यदि आपकी bank statement के अंदर आए हुए पेमेंट्स का सोर्स क्लियर है तो आपको visa मिलने के चांस ज़्यादा है और यदि पेमेंट के सोर्स का नहीं पता तो visa के refuse होने चांस ज़्यादा है। यदि आप बिजनेस करते हैं तो आपको ध्यान देना है कि आपका बिजनेस रजिस्टर्ड हो और अगर आपके पास उसका करंट अकाउंट है तो बहुत हाई अच्छा होगा। आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके बिजनेस अकाउंट की महीने की टर्नओवर आपके बिजनेस के हिसाब से होनी चाहिए। जैसे कि यदि आपका काम सर्विस डीन का है तो आके बिजनेस अकाउंट की टर्नओवर किलोमीटर होगी तो भी चल जाएगी, लेकिन अगर आपका काम ट्रेडिंग का है तो आपके अकाउंट की टर्नओवर ज़्यादा होनी चाहिए। अब बात करते हैं आपकी ITR की। हम लोगों की कंपनी ने बहुत से visa विदाउट ITR के निकलवाए हैं। हमें ये देखना होता है कि क्या आपकी ITR आपकी bank statement से मैच करती भी है या नहीं। अगर नहीं करती तो एफआईआर आपको बहुत ध्यान रखना है कि कहीं ITR की वजह से आपका visa refuse तो नहीं हो जाएगा। सबसे ज़रूरी डॉक्यूमेंट है आपका सेविंग्स अकाउंट की bank statement. आपको ये ध्यान रखना है कि आपके सेविंग्स अकाउंट में सिंगल एप्लीकेंट के लिए कम से कम तीन लाख रुपए टू होना चाहिए और यदि आप कपल एम अप्लाई कर रहे हैं तो पाँच लाख। आपकी महीने का प्रॉफिट या सैलरी कम से कम पैंतालीस हजार होना चाहिए, टैब आपका केस स्ट्रॉन्ग होता है। वैसे तो हमने दस हजार महीने की सैलरी वेल का भी visa निकलवाया है, लेकिन ये केस टू केस डिपेंड करता है। अब बात करते हैं प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स के बेर में।
देखिए, अगर आपके नाम कोई प्रॉपर्टी है तो इसे आपके टाई अप स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, लेकिन यदि कोई प्रॉपर्टी नाम नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको visa नहीं मिलेगा। Visa मिलने ना मिलना बहुत बार इस बात पर भी निर्भर करता है कि क्या इस टाइम पर एम्बेसी visa दी रही है या नहीं। हमने ऐसे केसेस भी देखे हैं जहां गवर्नमेंट कॉलेज में काम कर रहे प्रोफेसर जिनकी सैलरी दो लाख तीस हजार है, उनका भी visa refuse कर दिया। तो आपको ये समझ लेना है कि आपको अपनी तरफ से अपने डॉक्यूमेंट्स में कोई कमी नहीं छोड़नी है। अब बात करते हैं कि सैलरी वालों के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, बिजनेस वालों के लिए कौन से, फार्मर्स के लिए कौन से। तो एक हाई वीडियो में सब बताना संभव नहीं। इसके लिए आप हमें सात तीन पाँच सात एक नौ पाँच सात पाँच सात नंबर पर व्हाट्सएप कर दी, हम आपको फ्री में ये चेकलिस्ट भेज देंगे। आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कृपया वीडियो लो लाइक ज़रूर कर दी और अपने साथियों को भी शेयर कर दी, क्योंकि बहुत से लोग एजेंट्स के पास जाते हैं आईएसआई बात के लिए पाँच हजार रुपये देकर आ जाए हैं।